जवाहर नवोदय परीक्षा 2021। ये परीक्षा में आपकी चूँकि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, इसलिए आपको सारे प्रश्न हल करने होंगे। इसमें मानसिक योग्यता के प्रश्नों का अधिक स्थान दिया है। तो सबसे पहले हम मानसिक योग्यता के प्रश्नों को हल करेंगे। इसमें देखिए, पहला जो भाग दिया है उसमें प्रश्न एक से लेके चार तक में आपको ये बताना है कि कौन सा चित्र इन चारों में अलग है। तो आप पहला प्रश्न देखें अगर, तो इसमें ए, बी और डी में हमको दिख रहा है कि एक जैसी आकृति बनी हुई है, उनकी संख्या एक सी है। जैसे ए में तीन तीन दे रखे हैं, लेकिन हम सी वाला जब देखते हैं तो एक तरफ चार, दूसरी तरफ प्लस के चिन्ह तीन ही हैं, इसलिए भिन्न चित्र कौन सा हुआ? सी। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें गोले के अंदर पी क्यू आर एस दे रखा है, लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि पी क्यू आर एस की पोजीशन बी सी डी में एंटी क्लॉकवाइज है, अर्थात घड़ी के विपरीत है। वहीं जब हम ए में देखते हैं तो वो घड़ी की दिशा में है, इसलिए ये क्वेश्चन नंबर टू का जो है पहला क्वेश्चन इसका गलत आएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखेंगे तो ये जो त्रिभुज दिखाई दे रहा है आपको, ये बाहर इसका जो कॉर्नर है वो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ दिख रहा है, लेकिन ये जो क्वेश्चन जो डी आ रहा है उसमें ये कॉर्नर कहाँ चला गया, इसमें अंदर की तरफ चला गया, इसलिए ये डी भिन्न है। चौथे में देखेंगे तो क्या क्या दे रखा है, टी आई सी है ना, तीन यही लेटर दे रखे हैं, लेकिन सी में क्या दिख रहा है हमको, ये दिख रहा है ई, ये भिन्न है, इसलिए ये इसका आंसर आएगा सी। भाग दो, अब इसमें आपको देखना है जो प्रश्न चिन्ह है उसके जैसी ही आकृति आपको ढूंढ के बतानी है ए बी सी डी में से। तो पांचवे की जैसी हूबहू आकृति आकृति सिर्फ सी है, क्योंकि ए बी सी में आप देखेंगे ना तो तीन क्रॉस दे रखे, जबकि चित्र में, मूल चित्र में क्या दे रखे हैं, केवल दो क्रॉस, तो सी इसके जैसी ही समरूप आकृति है। अब सिक्स्थ क्वेश्चन में देखिए तो इसका ए में तो ये जो त्रिभुज के अंदर का क्रॉस है ये ही इन्होंने टेढ़ा कर दिया, और यहाँ हम देख रहे हैं डी में तो ये लाइन की संख्या इन्होंने बढ़ा दी। तो बी और सी तो समान है मतलब त्रिभुज के हिसाब से, लेकिन ये जो बाहर की आकृति दे रखी है यहाँ पर और यहाँ पर में अंतर है, जबकि हूबहू आकृति कौन सी है इसकी, सी, क्योंकि ये दो चिन्ह जो दे रखे हैं वो हूबहू इससे मिलते जुलते हैं। सातवां क्वेश्चन हम देखते हैं तो ये लाइनों को देखिए आप, ये लाइनें त्रिभुज का जो आधार है उसके पैरेलल में है, जबकि यहाँ पर ये खड़ी हो गई है ना, और यहाँ पर भी खड़ी हो गई, ठीक है। लेकिन इस और इस चित्र में हो सकता है कि कोई एक चित्र आपको देखना है कि कौन सा सेम है, लेकिन आप देखिए ये बिंदु वाला जो है वो नीचे आना चाहिए, और बिंदु नीचे किस में आ रहा है, डी में, तो हूबहू आकृति कौन सी हुई, डी।
आठवें में देखेंगे तो ये चारों गोले बने हुए तो सब में एक से हैं, लेकिन ये जो चिन्ह बना रखे हैं ये चारों ये चारों चिन्ह इनमें अलग अलग हैं। तो देखिए इधर प्लस होना चाहिए और इधर माइनस होना चाहिए, तो इस आधार पे ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई आ गया। तो ये वाला चिन्ह जो है ये चित्र सी हूबहू चित्र है। भाग तीन में हमको ऐसा चित्र ढूंढना है जो इस चित्र को पूरा कर सके। तो आप देखिए गोले के साथ में ये एक जैसी ही आकृति बनी हुई है, तो हमको इनमें से ऐसा ढूंढना है जो ऐसी ही आकृति हो। क्या हो? क्रॉस प्लस और माइनस प्लस, तो ऐसी आकृति है बी, क्रॉ मल्टीप्लाई प्लस और माइनस प्लस, ठीक है। अब ये दसवां, इसमें ये बाहर की तरफ ऐसी आकृति होनी चाहिए, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि ये ऊपर नीचे आ रहा है, है ना, ये भी नहीं होगा। इन दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है बी और सी में, लेकिन हमको कैसी चाहिए, एक तरफ में सेमी सर्कल के अंदर सर्कल नहीं होना चाहिए और एक में होना चाहिए, तो उस आधार पे ये आएगी, क्योंकि इसमें सेमी सर्कल जो अर्धवृत्ताकार है उसके अंदर गोला बना हुआ है, तो ये नहीं हो सकती, सिर्फ बी आएगा इसका उत्तर। इसमें हमको क्या चाहिए कि इस तरीके से ये लाइन पूरी हो जाए, एक इसका डैश किस तरीके से बनना चाहिए, ऐसा आड़ा सा बनना चाहिए, तो उस आधार पर कौन सा होगा, इसकी आकृति होगी ये सी वाली, ये आड़ा बन जाएगा, ये बनके और ये पूरा जो है चौकोर इसकी आकृति पूरी भी कर देगा, ठीक है। और इसकी ये जैसे ये लाइनें आ रही हैं तो वैसी लाइन भी ये इसमें खींच कर ये पूरी कर देगा, क्योंकि ऐसी आनी चाहिए यहाँ पर। बारहवां क्वेश्चन है, ये इसमें स्टार सा बना रहा है, तो यहाँ पर ऐसे करके ऐसे स्टार भी बन जाए और एक इसकी लाइन भी खिंच जाए, तो ऐसी आकृति होगी आपकी डी, ताकि ये स्टार ये यहाँ से पूरा बन जाए। इसमें भी स्टार नहीं बन रहा, इसमें भी स्टार नहीं बन रहा, इसमें स्टार तो बन रहा है, लेकिन इसमें क्या दिक्कत आ रही है कि ये लाइन ये यहाँ पर बीच में अननेसेसरी खींच दी, ये आकृति हमको नहीं चाहिए, तो उत्तर होगा इसका डी। भाग चार देखिए, इसमें जो प्रश्न चिन्ह है इसके आगे आकृति सेम बढ़ती जानी चाहिए। तो ये देखिए, ये आकृति के बाद में ये जुड़ी, इसके बाद में ये घूम, ये घूमती भी जा रही है, ये नीचे आ गई, फिर इधर चली गई, तो अब इसको कहाँ जाना चाहिए, इसको ऊपर जाना चाहिए, ठीक है। और तो ऊपर जाएगी तो ये आकृति बन जाएगी बी वाली, ठीक है। अब ये फोर्टीन, इसमें देखिए ये एरो बना है, फिर डॉट बना है, फिर एरो बना है, फिर डॉट, फिर एरो, तो फिर जैसा एरो बना है वैसा ही इसका जो है चित्र बनना चाहिए। इसके विपरीत बनाया है इन्होंने, तो हम इसके विपरीत एरो के विपरीत डॉट को लेके जाएंगे, तो उत्तर आएगा इसका बी।
फिफ्टीन आकृति देखें, ये यहाँ पर क्या हो रहा है, ये गोला है और ये त्रिभुज नीचे है और नीचे स्क्वायर है। ऊपर क्या हो गया, ये त्रिभुज वाला ऊपर चला गया, ये चौकोर था जी ये ऊपर आ गया, और ये जो आकृति थी ये कहाँ आ गई, नीचे। ऐसे इसमें हो रहा है, मतलब सबसे ऊपर वाला है वो नीचे आ जाएगा और फिर ये दोनों ऊपर खसक जाएँगे। तो इस आधार पे आकृति होगी इसकी बी। सिक्सटीन देखते हैं तो ये देखिए एरो को आप ध्यान से देखेंगे तो ये 90 डिग्री मुड़ रहा है, इधर से इधर आया फिर नीचे आया, तो अब ये किस तरफ जाना चाहिए, इस तरफ, एरो ये आ जाएगा। तो इसका उत्तर होगा सी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अब इसमें क्या दे रखा है कि ये जो दो चित्र हैं इनमें कुछ ना कुछ संबंध है, ऐसा ही संबंध इसके साथ कोई ऐसे चित्र में होना चाहिए जो इनमें से हो। तो आप देखिए ये दो लाइन खींची थी तो ये दो लाइन इसमें भी खिंची हुई है, ये आड़ी थी ये खड़ी हो गई, इसमें फिर चार गोले बना दिए इन्होंने। तो ऐसे ही हम यहाँ पर चूँकि गोले के अंदर गोला बना और ये स्क्वायर था तो स्क्वायर के अंदर हम क्या बनाएँगे, स्क्वायर बनाएँगे। ठीक है, तो इस आधार पर आकृति आएगी सी। ये देखिए ये आकृति से ये आकृति कैसी बनी है, इसके बाहर के ये जो कोने कोने हैं वो हटा दें तो ये इस तरीके से षटभुज बन रहा है। और अब इसमें भी कोने कोने हटा दें तो ये क्या बन रहा है, त्रिभुज। तो ऐसा ही त्रिभुज यहाँ बन जाना चाहिए, तो आकृति आएगी बी। यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसा बी दिया है उसकी मिरर इमेज भी बना दी साथ में, तो ई दिया है तो ई को पलट दो, मिरर इमेज बना दो तो उत्तर आ जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आप देखें तो एरो इधर है तो इधर हो गया है ना, ऊपर जो था वो नीचे हो गया, तो ऐसे ही हमको इसमें करना है। ये गोला किस तरफ आ जाना चाहिए, इस तरफ, और ये आकृति नीचे की तरफ आ जाना चाहिए, तो इस आधार पर इसका उत्तर होगा सी। आप प्रश्न नंबर छः देख रहे हैं, इसमें जो ये आकृति है ये पूरी होनी चाहिए। यहाँ पर तिकोना दे रखा है, इसको स्क्वायर को पूरा होना चाहिए, ये स्क्वायर पूरा होना चाहिए, इस आधार पर इसकी आकृति होगी डी। नेक्स्ट हम देख रहे हैं ये त्रिभुज बन रहा है, तो ये सर्कल भी पूरा हो जाए और नीचे का ये त्रिभुज भी पूरा हो जाए, तो इस आधार पे ये आकृति आ जाएगी इसकी सी। अब ये वाला यहाँ पर स्क्वायर कंप्लीट होना चाहिए, इसमें आप देख रहे हैं कि ये पूरा होना चाहिए, ये स्क्वायर यहाँ से हो जाए और ये कोना, तो इस आधार पर ये आकृति होगी इसकी बी, ये पूरा करेगी। ये देख रहे हैं यहाँ पर ये पूरा सर्कल बन जाना चाहिए और यहाँ पर भी ये कंप्लीट हो जाना चाहिए, इस आधार पर इसकी आकृति होगी बी।
ये देखिए, इसमें प्रश्न चित्र जो दिया है इसकी मिरर इमेज बतानी है आपको कि आपने अगर ये दर्पण रख दिया तो ये चित्र कैसा हो जाएगा, तो निश्चित है इधर की संख्या जो है इस तरफ आ जाएगी और ये वाली उस तरफ चली जाएगी। तो आप देखेंगे तो उत्तर आकृति आएगी ए। ऐसे ये एरो लास्ट में चला जाना चाहिए, त्रिभुज आगे की तरफ आ जाना चाहिए, बाकी ऊपर नीचे का चेंज नहीं होगा, सिर्फ लेफ्ट का राइट लेफ्ट का राइट होगा। तो कौन सी आ जाएगी, इसकी आकृति आ जाएगी डी। ये जो बी ई एन डी दे रखा तो बी की लाइन इस तरफ है तो बी की लाइन इस तरफ आ जाएगी, इस आधार पर उत्तर आकृति होगी ए। इसमें देखिए ये स्क्वायर इस तरफ आ जाए, त्रिभुज इस तरफ आ जाए, तो ये आकृति होगी सी। ये जो प्रश्न दिया है इसमें आपको कि जो टुकड़ा है उसको तह कर दिया है, फिर आपने को जो टुकड़े की तह खोली तो कैसा दिखेगा। आप देखिए इस तरीके से जब मोड़ रखा है और काटेंगे तो इसका उत्तर सी आ जाएगा। इसको काटेंगे तो इसकी जैसी आकृति अंदर की भी बनी रहेगी तो उत्तर आ जाएगा डी। इसमें आप ये जैसा एरो बना है तो ऐसा एरो चारों तरफ बन जाएगा, उत्तर आकृति होगी ए। इसको जब मोड़ेंगे, जब ये तीन गोले लगे हैं तो ऐसे गोले सब तरफ लग जाएंगे, तो ये आकृति होगी इसकी बी। ये आप देख रहे हैं कि प्रश्न चिन्ह, अब ये जो टुकड़े टुकड़े दे रखे हैं इनको मिला के हम क्या बना सकते हैं। तो आप देखिए ये वाले टुकड़े को मिलके ये बन रहा है और ये दोनों त्रिभुज वाले भी ये आगे और पीछे लग गए, तो इसलिए आकृति होगी ए। ऐसा जब मिलाएंगे तो इसके साथ में ये मिलके ये आकृति बन गई और ये वाला यहाँ लग गया, तो उत्तर आएगा ए। ऐसा आपको मिलाना है तो हूबहू ये हो गया, बिल्कुल पास में चिपका दो, ए बन जाएगा। और इसमें अगर हम देखते हैं तो ये नीचे आ रहा है, ये त्रिभुज आ रहा है और ये भी आ रहा है, तो ये आकृति हो जाएगी बी। बाकी में कोई इस तरीके से नहीं मिल रहा है। अब ये जो चार चित्र हैं इनमें से आपको ऐसा दिखना है कि ये ऐसी आकृति बनी हुई दिख जाए, कि ऐसा स्क्वायर बना हो फिर नीचे आके फिर ऐसा मुड़ जाए। तो ये हमको इसमें दिख रहा है कि ये ये बन रहा है, नीचे आ रहा है और ये मुड़ रहा है, ठीक है। और ये ऐसी आकृति की टेढ़ा आके और इस तरीके से we type से बन जाए तो ये आकृति ए दिख रही है, क्योंकि ये यहाँ मुड़ा और फिर ये करके ऐसे चला गया, ठीक है। ये सिर्फ वी बना हुआ चाहिए तो ये तो इसमें ही क्लियर दिख रहा है। अब बी चाहिए बना हुआ तो बाकी तो किसी में बी बन ही नहीं रहा है, इसी में बन रहा है। ये ये आप इधर का सब हटा दोगे तो ये बी बन जाएगा। तो ये आपके तर्क शक्ति के प्रश्नों के उत्तर हुए और आगे के जो गणित और हिंदी के प्रश्न हैं उनको हम अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।